Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question नंबर नाइन और इसमें दो पार्ट है। तो फर्स्ट पार्ट हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं पहले, उसके बाद से सेकंड पार्ट सॉल्व करेंगे। ओके, चलिए फर्स्ट पार्ट सॉल्यूशन। हमें करना क्या है कि x की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, two to the power two x है और यहाँ पे minus two to the power x plus three है, फिर plus two to the power four है। तो यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा और क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के बाद हम सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे ये ध्यान समझिएगा। देखिए यहाँ पर two to the power two x है, तो क्या हम इसको लिख सकते हैं two to the power x to the power whole two. Means हमें करना क्या है कि two to the power two x को लिखना है इस तरीके से कि two to the power x whole to the power two. क्या हम ऐसा लिख सकते हैं इसको? बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि ये एक्स टू क्या है, मल्टीप्लाइड है। जैसे कि मान लीजिए होता है इस तरीके से a to the power m into n, तो हम इसको लिख सकते हैं, ये एन को अंदर ला सकते हैं और लिख सकते हैं a to the power n whole to the power m, ऐसा लिख सकते हैं हम बिल्कुल। यहाँ भी वही कर रहे हैं, एक्स को अंदर ला रहे हैं और टू को बाहर कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा लिख सकते हैं हम। तो यहाँ पर वही काम करेंगे हम, it implies ये हो जाएगा two to the power x whole to the power two minus, यहाँ पे सेपरेट कर दीजिए, means two to the power x plus जो थ्री है इसको आप फॉर्मूला लगाएंगे a to the power m plus n वाला, और यहाँ पे हो जाएगा a to the power m multiplied by a to the power n, means इसको भी ब्रेक कर सकते हैं two to the power x into two to the power three. तो यहाँ पर करेंगे क्या मिलेगा, two to the power x multiplied by two to the power three plus two to the power four. Two to the power four को हम एक्सपेंड कर सकते हैं और मिलेगा हमें टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा sixteen, means two to the power four को लिख सकते हैं सिक्सटीन, ठीक है। यहाँ पर देखिए two to the power x to the power two है, तो एकदम एग्जैक्टली इसको वैसे ही रहने दीजिए, माइनस यहाँ पर two to the power three को जो है लिख दीजिए एक्सपेंड करके, क्या मिलेगा टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, तो ये मिल जाएगा eight times two to the power x plus sixteen equal to zero. अब यहाँ पे करना क्या है, देखिए यहाँ पे two to the power x का होल स्क्वायर आ गया और यहाँ पे two to the power x केवल एक ही क्वांटिटी है। तो करना क्या है कि ये जो two to the power x है इसको हम एक दूसरा वेरिएबल मान सकते हैं, ठीक है। मतलब कि मैं, मेरे कहने का मतलब है कि let two to the power x is equal to y, ठीक है। मतलब two to the power x जो पूरा कंप्लीट यहाँ पर एक एक्सपोनेंट के फॉर्म में जो नंबर है उसको हम वाई कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है, for the sake of solution, मतलब कि सॉल्व करना है इसलिए हम ऐसा मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सिंप्लीफाइड हो गया है थोड़ा सा, ये हो जाएगा, देखिए two to the power x की जगह पर लिखेंगे वाई, तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस, यहाँ two to the power x की जगह लिखेंगे वाई तो मिलेगा eight y minus eight y, फिर हो जाएगा प्लस सिक्सटीन। और ऐसे क्वेश्चन आप क्लास एट्थ में सॉल्व किए थे, है ना, फैक्टराइज करके, तो वैसे ही यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे।
Y square minus eight y plus sixteen, तो हम इसको लिखेंगे, इसको फैक्टराइज करेंगे। तो फैक्टराइज करने के लिए क्या होता है कि सिक्सटीन को हम इस तरीके से ब्रेक करते हैं कि प्लस करने पर एट आ जाए, ठीक है। तो सिक्सटीन को हम यदि फैक्टराइज करेंगे तो मिलेगा two into two into two into two, ठीक है, फोर टाइम्स। और इसको हम इस तरीके से मल्टीप्लाई करें कि ऐड करने पे, देखिए यहाँ पर साइन क्या है, प्लस है। प्लस बताता है कि हम सिक्सटीन के जो फैक्टर्स आएंगे उनको आ, कुछ इस तरीके से ऐड करेंगे कि एट आ जाए, ठीक है। ऐसा ग्रुप बनाएंगे, दो ग्रुप, तो यहाँ पे पहला ग्रुप बन जाएगा ये और दूसरा ग्रुप बन जाएगा ये, है कि नहीं। और इंटू वन भी रहता है, तो खैर वन को यहाँ भी ले लीजिए, इसमें ले लीजिए वन को, तो ये मिल जाएगा फोर और ये भी मिल जाएगा फोर। फोर प्लस फोर क्या होता है, एट होता है। तो बिल्कुल आप ऐसे कर सकते हैं, माइनस यहाँ पर लिखना होगा बस एट को four plus four, bracket close, y कर देंगे प्लस सिक्सटीन। अब यहाँ पर हम यदि y को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर से माइनस में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और y से भी करना पड़ेगा, मतलब कि हो जाएगा y square minus four y minus four y plus sixteen equal to zero. मतलब माइनस से यहाँ मल्टीप्लाई होगा, माइनस से यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा, इसलिए ऐसा हो जाएगा माइनस माइनस, ठीक है। It implies, अब इन दोनों में से हम कॉमन ले लेंगे कुछ, कॉमन मैक्सिमम कॉमन क्या हो सकता है, मैक्सिमम कॉमन y होगा और यहाँ y बचेगा, माइनस यहाँ पे फोर बचेगा, ठीक है। माइनस इन दोनों में से कॉमन मैक्सिमम हो सकता है फोर, तो माइनस फोर कॉमन ले लेंगे हम। माइनस फोर यदि कॉमन लेते हैं तो यहाँ बचेगा y प्लस में, क्योंकि माइनस कॉमन ले चुके हैं और यहाँ पे प्लस है और माइनस कॉमन लिया जा रहा है, इसलिए यहाँ पे माइनस हो जाएगा, माइनस फोर जीरो, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पे दो टर्म है, एक ये टर्म है और एक ये टर्म है। इन दोनों में से क्या कॉमन आपको दिख रहा है, y minus four, तो y minus four को हम बाहर कर लेंगे, मतलब कॉमन ले लेंगे इन y minus four को, और जो बचा हुआ है इसको दूसरे ब्रैकेट में लिख देंगे, मतलब y minus four. तो ये आ गया y minus four multiplied by y minus four, means इन दोनों को यदि मल्टीप्लाई करके लिखेंगे तो ये मिल जाएगा आपको y minus four का होल स्क्वायर, ठीक है। और ये दोनों की वैल्यू सेम ही आएगी, y equal to क्या, फोर। तो देखिए यहाँ पर y minus four का स्क्वायर जो है यदि जीरो है, इसका मतलब कि y minus four भी जीरो होगा, क्योंकि ये पॉजिटिव नंबर है, मतलब स्क्वायर है, ठीक है। तो किसी भी एक नंबर का यदि a का यदि स्क्वायर यदि जीरो होता है तो तभी होगा जब a zero होगा, ठीक है। तो a बराबर जीरो होना चाहिए, इसलिए y minus four बराबर जीरो कर देंगे क्योंकि इसका स्क्वायर जीरो है।
It implies यहाँ पे मिल जाएगा y equal to four. Now y की वैल्यू जो है पुट कर दीजिए यहाँ पर, तो y की वैल्यू क्या है यहाँ पर two to the power x है, यही two to the power x value यहाँ पुट कर देंगे। It implies two to the power x is equal to four, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए सिंपल सा आ गया two to the power x बराबर फोर, जो कि हम लोग question नंबर एट में सॉल्व किए थे और आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब यहाँ पर two to the power x बराबर फोर हो गया तो two to the power two कर दीजिए, फिर it implies दोनों का बेस बराबर हो गया तो एक्सपोनेंट भी बराबर होंगे। इसका मतलब कि हम यहाँ पे कर सकते हैं x equal to two. This is your answer. Okay, तो आपका सेकंड पार्ट है आपका नाइन्थ क्वेश्चन का यहाँ पर, तो यहाँ सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर क्या करिए कि ये जो मल्टीप्लाई हुआ है इधर वाला एक्सप्रेशन है इसको लेफ्ट हैंड साइड में ले जाइए और ये हो जाएगा it implies three to the power two x, और यहाँ ब्रेक कर दीजिए इसको। देखिए three to the power two x और प्लस फोर है तो इन टू डॉट में कर दीजिए three to the power four, ठीक है, plus one is equal to यहाँ पर two times three to the power x dot three to the power two. तो यहाँ पर एक और बात, यहाँ ब्रेक कर लीजिए फिर से, तो यहाँ पर लिख सकते हैं three to the power x का होल पावर टू, ये वाला टर्म। सो हम यहाँ पर ऐसा लिख सकते हैं इन टू थ्री का पावर फोर है तो थ्री का पावर फोर को आप एक्सपेंड कर दीजिए, कितना मिलेगा थ्री थ्री जा नाइन, नाइन नाइन जा एट्टी वन, मीन्स यहाँ मिल जाएगा एट्टी वन, तो डॉट एट्टी वन। अब इसको पहले लाइए, इसको यदि ट्रांसपोज करेंगे तो मल्टीप्लाई करके लाइएगा इधर, देखिए थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, ये नाइन टू जा एट्टीन हो जाएगा, तो माइनस एट्टीन आएगा, एट्टीन डॉट और ये प्लस वन रहेगा, इसको जीरो, ठीक है, ऐसा कर लिए। अब यहाँ पर हम लोगों ने कर लिया है, थोड़ा सा इसको अरेंज करके अच्छे से लिख देते हैं एट्टी वन को पहले, एट्टी वन डॉट, अब यहाँ सपोज करेंगे let three to the power x equal to m, ठीक है, तो three to the power x equal to m हमने मान लिया, तो यहाँ पुट करेंगे अब एम की वैल्यू, it implies ये हो जाएगा एट्टी वन, यहाँ हो जाएगा एम की वैल्यू, तो ये हो जाएगा एम स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा eighteen into m, eighteen m plus one equal to zero. It implies, अब यहाँ पर देखिए फैक्टराइज करना है आपको, तो इस फैक्टराइज करने के लिए क्या करते हैं कि एम स्क्वायर का जो पहले वाला जो टर्म है, मतलब कि ये एट्टी वन, इस एट्टी वन को मल्टीप्लाई कर देते हैं लास्ट वाले में, ठीक है, मतलब वन में, और जो भी आता है उसको फैक्टराइज करते हैं। फैक्टराइज करने के बाद जो यहाँ पे साइन होता है, इसी साइन के अनुसार, ठीक है, इसी साइन के अनुसार हम लोग इस तरीके से ग्रुपिंग करते हैं, दो ग्रुप बनाते हैं कि दोनों को ऐड करने पर, यहाँ प्लस है ना, दोनों को ऐड करने पर हमारा एटीन आ जाए। करेंगे क्या, सिंपली हम ऐसा करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे एट्टी वन इंटू वन में तो एट्टी वन ही आएगा, और एट्टी वन को फैक्टराइज कर दीजिए तो मिलेगा आपको three times three times three times three. Okay, अब यहाँ पर ऐसा ग्रुप बनाइए कि एटीन आ जाए ऐड करने पर, प्लस है यहाँ पर ना, देखिए यहाँ पर थ्री और थ्री यदि ऐसा बनाएंगे थ्री थ्री नाइन, नाइन थ्री थ्री नाइन, नाइन प्लस नाइन कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा एटीन एम स्क्वायर माइनस, इसको ब्रेक कर सकते हैं नाइन एम, ठीक है, plus nine m plus one equal to zero. ये ठीक वैसे ही उतार देंगे। अब करना क्या है कि इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो यहाँ मिलेगा eighty one m square minus nine m, फिर माइनस मल्टीप्लाई करेंगे माइनस नाइन एम, फिर प्लस वन। अब यहाँ से कॉमन लेंगे, देखिए एट्टी वन एम स्क्वायर और नाइन एम से क्या मैक्सिमम कॉमन हो सकता है ये सोचना है आपको। तो मैक्सिमम कॉमन ही हमेशा हम लेते हैं यहाँ पर, तो यदि मैक्सिमम कॉमन लेंगे तो नाइन एम ही कॉमन ले सकते हैं, ठीक है, और नाइन एम कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा केवल नाइन एम, क्योंकि nine M eighty one m square होता ही है, माइनस यहाँ पे नाइन एम कॉमन लेंगे तो मिलेगा वन माइनस इन दोनों से कॉमन लेंगे वन, यहाँ मिलेगा आपको nine m minus one equal zero. तो नाइन एम माइनस वन यदि दोनों में से कॉमन लेते हैं, मतलब इस पूरे में से और इस पूरे में से, तो क्या मिलेगा नाइन एम माइनस वन यदि कॉमन लेते हैं, देखिए यहाँ ये दोनों कॉमन है, तो बचा हुआ क्या रहेगा नाइन एम माइनस एम ही रहेगा, मतलब नाइन एम माइनस वन ही रहेगा इसको जीरो। देखिए ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन यदि जीरो है तो either one will be zero, means nine m minus one equal to zero. तो यहाँ से किसी एक को ले सकते हैं क्योंकि दोनों सेम है, ओके, तो दोनों जीरो हो, दोनों जीरो होता, लेकिन यहाँ पर दोनों सेम है तो इसका स्क्वायर करके भी कर सकते हैं, जैसे मैंने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में किया था। अब m की वैल्यू पुट कर दीजिए, m की वैल्यू क्या है three to the power x, तो इट इम्प्लाइज यहाँ ले सकते हैं three to the power x equal to one upon nine. अब यहाँ पर आपको नाइन को लिखना होगा रेसिप्रोकल के फॉर्म में, मीन्स थ्री बाई इक्वल यहाँ लिखना पड़ेगा three to the power minus two, ठीक है। अब यहाँ देखिए दोनों का बेस बराबर हो गया है, ये सॉरी दोनों का बेस ये बराबर हो गया, तो x बराबर हो जाएगा माइनस टू, मतलब कि एक्सपोनेंट भी बराबर होंगे, दैट्स वाई आपका ये आ गया आंसर, x की वैल्यू आ गई है।